ऐसी ड्राइंग्स हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, अगर आपको ये जानना नहीं है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं।
आउटलाइन ज़्यादा कुछ मैटर नहीं करती है drawing में, मैटर करती है तो सिर्फ shadding. जैसे कि मूर्तिकार किसी भी पत्थर को एक रियलिस्टिक या थ्री डी लुक में कन्वर्ट करता है, वैसे shadding किसी भी आउटलाइन को एक थ्री डी या फिर रियलिस्टिक लुक में कन्वर्ट करती है।
तो इसीलिए हमें shadding के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो तो shadding के वैसे पांच टाइप होते हैं। तो सबसे पहला टाइप है हैचिंग, दूसरा है क्रॉस हैचिंग, तीसरा है स्मज,
फोर्थ है स्टीपल।
तो हैचिंग में हम क्या करते हैं, एक ही डायरेक्शन में हम shadding करते हैं। और इसमें shadding में मैं आपको बताऊंगा किस पेंसिल से कैसी shadding आती है, जैसे कि चारकोल और ग्राफाइट पेंसिल। एक ग्राफाइट मीडियम रहता है और एक चारकोल मीडियम रहता है। ग्राफाइट मीडियम में ज़्यादा shadding का यूज़ होता है, जैसे कि हैचिंग टेक्निक। हैचिंग टेक्निक में हम shadding एक ही डायरेक्शन में करते हैं, जैसे कि ये। दूसरी टेक्निक है क्रॉस हैचिंग। क्रॉस हैचिंग एक हैचिंग का ही प्रकार है, बस उसमें हम हैचिंग करने के बाद अपोजिट डायरेक्शन में shadding करते हैं। और थर्ड है स्टीपल। इसमें हम ज़्यादातर डॉट का ही यूज़ करते हैं, जैसे कि ये। और नेक्स्ट आता है स्मर्ज। इसमें क्या होता है, हमें डार्क टू लाइट की तरफ जाना पड़ता है। सबसे पहले हमें डार्क shadding करनी पड़ती है एंड then उसके बाद लाइट लाइट लाइट। मतलब सबसे पहले हमें डार्क shadding करनी पड़ती है, उसके बाद हम लाइट लाइट shadding करते जाते हैं। मतलब जिधर डार्क पार्ट है उधर डार्क और उसके बाद धीरे धीरे लाइट की तरफ। और ये shadding के टाइप्स है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको एक रियलिस्टिक drawing निकालनी है तो। और ये जो shadding के टाइप्स है किधर अप्लाई करना है ये तो आपको जानना पड़ेगा। तो इसके लिए आप लेफ्ट वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe to my channel.